Friend, welcome back to e learning with Heena ma'am channel. आज का जो सेशन है काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि बात कर रहे हैं youth competition time chapter wise श्रृंखला की, जो इससे पहले हम इसके कई पार्ट दे चुके हैं। इसको जल्द ही कंप्लीट कर लेंगे, यानी इस मंथ हम इसको पूरा कंप्लीट कर लेंगे। और आपको पीडीएफ भी साथ के साथ प्रोवाइड कर चुके हैं, जितनी भी क्लासेस हो चुकी हैं इसकी। तो पीडीएफ आपको पहले मिल चुकी हैं, जितनी भी क्लासेस हो चुकी हैं। देन आज से जो क्लासेस होंगी उनकी पीडीएफ भी आपको टेलीग्राम तथा व्हाट्सएप चैनल पर मिल जाएँगे। आपको बता दें कि जो स्टूडेंट व्हाट्सएप पर हैं, टेलीग्राम पर नहीं है, तो वो टेलीग्राम ज्वाइन कर लें, क्योंकि उस पर प्रैक्टिस सेट भी है पिछली ईयर के और अब तक के यूथ कंपटीशन टाइम के चैप्टर वाइज श्रृंखला के भी उस पर चैप्टर हैं। क्योंकि अगर आज आप व्हाट्सएप से जुड़े हैं तो आज से ही मिलने वाला मैटर आपको मिलेगा, उससे पहले नहीं मिलेगा। तो टेलीग्राम पर जुड़ना ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि उस पर बहुत सारे आपको पीडीएफ मिल जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की श्रृंखला उसी मोटिवेशन कोड के साथ, जो आपको ऊर्जावान रखेगी तथा औरों से बेहतर तथा अलग करने के लिए प्रेरित करती रहेगी। क्योंकि हारा वही है जो लड़ा नहीं, आप हार नहीं सकते, क्योंकि आपने हार मानी नहीं। तू हंस मुस्कुरा रोना कम कर दे, जिंदा है तो जिंदगी की नाक में दम कर दे। जैसे ही एग्जाम का नोटिफिकेशन आता है, क्योंकि मे बी एग्जाम फरवरी में हो सकता है, नहीं तो एग्जाम आपका मार्च में होगा। तो जैसे ही एग्जाम का नोटिफिकेशन आता है, आपको बता दें कि हम एनसीईआरटी का निचोड़, यानी एनसीईआरटी के एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन या फिर फैक्ट वाइज क्वेश्चन देखना स्टार्ट कर देंगे, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे तथा काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे परीक्षा की दृष्टि से। और तब तक हम यूथ और अदर बुकों को कंप्लीट कर लेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की श्रृंखला। इसमें जो चैप्टर है वो हमारा कौन सा रहेगा, चैप्टर रहेगा सत्ताईस। इसके हम क्या कर सकें, इसे शॉर्ट नोट आपको प्रोवाइड कर चुके हैं। चैप्टर रहेगा सत्ताईस और ये है, अगर इसके नाम की बात करें तो ये है उपभोग एवं उपभोक्ता बाजार एवं चिन्ह। क्या है ये? उपभोग एवं उपभोक्ता बाजार एवं। तो यहाँ पे इसके क्वेश्चनों को देखेंगे। इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात ये होती है कि इसमें पी वाई क्यू होते हैं। पी वाई क्यू हर स्टेट के इसमें शामिल होते हैं। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्रय प्रक्रिया के चरणों का अनुक्रम में व्यवस्थित कीजिए। यह हम आपको करा ही चुके हैं, यानी हमने इसका शॉर्ट नोट बना के आपको दे दिया था। तो क्रय प्रक्रिया के अनुक्रम में यानी इनके क्रमों को हमें लगाना है क्रय प्रक्रिया के। तो यहाँ में सबसे पहले हम क्या करते हैं, ज़रूरत को पहचानते हैं। जब भी तो कोई चीज़ खरीदेंगे जब हमें उसकी ज़रूरत पता हो। फिर उत्पाद का पता लगाएंगे। उत्पाद का पता लगाने के बाद फिर हम क्या करेंगे, फिर उत्पाद में रुचि विकसित करेंगे। फिर रुचि विकसित करने के बाद फिर क्या करेंगे, उत्पाद का मूल्यांकन करेंगे। और फिर क्या करेंगे, धन के साथ उत्पाद का विनिमय करेंगे। तो यहाँ पे जो राइट आंसर बनेगा वो बनेगा सी। तो यहाँ पे देख लेते हैं क्रय की प्रक्रिया का व्यवस्थित अनुक्रम है, यानी उसको हमने सीरियल वाइज या कहें क्रम से कैसे लगाना है। तो ज़रूरत को पहचानेंगे, उत्पाद का पता लगाएंगे, यानी हमें कौन सा उत्पाद लेना है। फिर उस उत्पाद में हम रुचि लेंगे। जैसे आप डेयरी मिल्क, आपको चॉकलेट आपकी ज़रूरत है तो आप क्या करेंगे, डेयरी मिल्क का चॉकलेट लेते हैं, यानी पता करेंगे कि किस किस कंपनी के हमें चॉकलेट मिलते हैं। फिर कौन सा चॉकलेट, कौन सी वाली कंपनी का हमें चॉकलेट पसंद है, ये होता है रुचि विकसित करना, ठीक है। फिर उत्पाद का मूल्यांकन करेंगे, यानी वो पाँच रुपये में चॉकलेट दे रहा है, वो कितने ग्राम है, या पाँच रुपये में जो दे रहा है वो सही है, <coughs> यानी उसकी क्या देखेंगे जितना हम उसे पैसा दे रहे हैं क्या वो उतने पैसे लायक है। फिर धन के साथ उत्पाद का विनियम करेंगे, यानी जो धन है और उत्पाद है उसके आपस में तुलना करेंगे। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, उपभोक्ता शिक्षा सामग्री के अपेक्षित मानक हैं, ये आपको करा चुके हैं और काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो अपेक्षित मानक की अगर बात की जाती है तो पहला होता है सटीकता, पूर्णता और जो एंड का होता है वो है वस्तुनिष्ठता, क्योंकि वस्तुनिष्ठता नहीं होगी तो वहाँ पर रिलायबिलिटी और वैलिडिटी नहीं रहती, यानी विश्वसनीयता और क्या है यहाँ पे वैधता और विश्वसनीयता घट जाती है उस वस्तु की। तो सटीकता, पूर्णता और वस्तुनिष्ठता उसके क्या है, उपभोक्ता शिक्षा सामग्री के अपेक्षित मानक हैं। चलिए <laughs> नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ये पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम तथा व्हाट्सएप पर मिल जाएगी। जितनी भी आज से पीडीएफ मतलब क्लासेस होंगी उनके साथ ही आपको पीडीएफ मिल जाएगी। और यूथ बुक को अब हम कंप्लीट जल्दी ही कराएँगे, क्योंकि आधी बुक हम करा चुके हैं, आधी बाकी है आपको कराने के लिए। बस आपको याद रखना है कि नब्बे दिन तक उपभोक्ता के अधिकार, यहाँ पे क्या है, सुनवाई का अधिकार कितना है, नब्बे दिन तक आपका जो केस है उस पर सुनवाई हो जाएगी या आपकी जो शिकायत है उस पर सुनवाई हो जाएगी। और उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है तो पंद्रह मार्च को, आपको ये चीज़ें याद रखनी है। नए खाद्य उत्पाद विकास के चरणों को व्यवस्थित कीजिए। तो यहाँ पे नए खाद्य उत्पाद विकास के चरणों को जब व्यवस्थित करते हैं तो यहाँ पे जो पहला चरण बनता है वो है विचार उत्पादन, फिर जो दूसरा चरण बनता है वो क्या है, छान छानबीन करना, फिर क्या करेंगे, संकल्पना संकल्पना का विकास करना, फिर जो रहता है वो उत्पाद विकास, और फिर जो रहेगा वो है यहाँ पे व्यवसायीकरण करना। तो यहाँ पे जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा डी, विचार उत्पादन, छानबीन, संकल्पना विकास, उत्पाद विकास और व्यवसायीकरण। बजट के लिए उपभोग का नियम किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? तो यहाँ पे डॉक्टर एंजल के द्वारा प्रतिपादित किया गया था उपभोग का नियम। बोलेंगे नहीं, एंजल के जो बजट है उसमें क्या चीज़ नहीं है, तो सेविंग का कोई भी ऑप्शन नहीं है, यानी बचत को उसने किसी भी मद में नहीं रखा या बचत का कोई भी प्रावधान नहीं दिया है डॉक्टर एंजल ने, याद रखेंगे। डॉक्टर एंजल के नियम को क्या कहा जाता है, इसको जाना जाता है एंजल लॉ के नाम से, एंजल लॉ के नाम से जाना जाता है। तो उपभोग का नियम, ठीक है, उपभोग का दूसरा टर्म क्या है उपभोग के नियम का, वो है एंजल लॉ। इस लॉ का सबसे बड़ा दोष क्या है कि इसमें बचत का कोई भी प्रावधान नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम कब लागू हुआ था? तो ये 1986 में लागू हुआ था। उन्नीस सौ छियासी में ही एजुकेशन पॉलिसी आई थी, याद रखेंगे उन्नीस सौ छियासी की ही एजुकेशन पॉलिसी अब तक लागू हुई है, जब से 2020 की पॉलिसी आई है। 2020 की जो पॉलिसी है वो 2023 से लागू होगी।
ठीक है, क्रियान्वयन कब से होगी? तो 2023 से होगी। उससे पहले हम कौन सी पॉलिसी से अपनी एजुकेशन कर रहे थे? तो वो उन्नीस सौ छियासी वाली से, राजीव गांधी वाली से। इसी पॉलिसी में अगर बात की जाए, इसी पॉलिसी में क्या था? इसी पॉलिसी में ओपन स्कूलिंग वाला कॉन्सेप्ट आया था। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 24 दिसंबर 1986 को भारत में उपभोक्ता के हित की रक्षा के लिए बनाया गया है। नेक्स्ट देखते हैं, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम कब प्रभावी हुआ, यानी कब एक्टिव हुआ, तो भी बात छियासी ही है, उन्नीस सौ छियासी प्रभावी हुआ मना मन, मन, मतलब लागू हुआ, एक ही बात होती है। उपभोक्ता वस्तुओं के वितरण के माध्यमों को पहले पहली से अंतिम अवस्था में क्रमबद्ध कीजिए, यानी पहले नंबर पर पहला, फिर अंत में क्रमबद्ध करना है। तो यहाँ पे जो रहेगा वो देख लेते हैं। तो यहाँ पे है उत्पाद, फिर है थोक विक्रेता, फिर क्या है खुदरा विक्रेता, फिर क्या है उपभोग विक्रेता, उपभोक्ता। तो यहाँ पे जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा सी, है ना। यहाँ पे रहेगा उत्पादक, फिर क्या रहेगा थोक विक्रेता, फिर क्या रहेगा खुदरा विक्रेता और उपभोक्ता। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पे सी I R C और जी एन पी और सी आई। तो यहाँ पे क्या है, ये संस्थाएँ हैं और इनके हम फुल फॉर्म आपको करा चुके हैं। तो यहाँ पे बस देखना हमें यह है कि इतना ही आएगा, इससे ज़्यादा डीपली नहीं आएगा। चलिए यहाँ पे देख लेते हैं सी सी ई आर सी ये क्या है, राष्ट्रीय उपभोक्ता संगठन है। यहाँ पे बात करते हैं जी एन पी की, तो ये क्या है, अर्थव्यवस्था में वस्तुओं और सेवाओं का प्रवाह है। सी आई की बात करें तो उपभोक्ता संरक्षण के लिए अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। और यहाँ पे बात करते हैं, यहाँ पे ओम ओम, यहाँ पे ओम बड्स मैन की, तो ये क्या करता है, ये एक मतलब एजेंसी होती है, उसका जो जो आपकी शिकायत सुनता है और उन्हें प्रभावी करता है उसको कहते हैं मैन का मतलब यहाँ पे यही है। और ये क्या है, एक संस्था होती है ओमबडस, ओ, ओमबडस क्या है, एक संस्था है और ओमबडस मैन यानी उसमें जो काम करने वाला है। उपभोक्ता निवारण हेतु वैकल्पिक एजेंसी है। यहाँ पे उपभोक्ताओं का जो निवारण होता है, जो भी वो समस्या लेकर आते हैं। जिला फोरम ये प्रत्येक जिला में होती है, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बाजार वह स्थल है जहाँ निम्न प्रकार की जाती हैं, तो क्या की जाती हैं, तो यहाँ पर खरीदारी व बिक्री दोनों ही की जाती हैं। जिस कार का भार उस, जिस कर का भार भार उसी व्यक्ति पर पड़ता है जिस पर वह लगाया जाता है तो कहलाता है वह। जिसका डायरेक्ट उस पर पड़ रहा है तो वह प्रत्यक्ष हो गया ना, यहाँ पे बीच में कोई नहीं आ रहा, तो यहाँ से ये कुछ फेंका और उसी को लगा तो ये प्रत्यक्ष कर हो गया। यहाँ से कुछ फेंका और वो किसी और को लग के तब उसको लगा तो ये अप्रत्यक्ष कर हो गया। आप ऐसे समझिए प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष को। जैसे किसी वस्तु या सेवा पर आप पैसा देते हैं, टैक्स लगता है तो वो अप्रत्यक्ष कर के अंतर्गत आता है, क्योंकि आपने तो उस वस्तु की भोग किया, यानी उस वस्तु का उपयोग किया, यूज किया, तब आप पे कर रहे हो। और टैक्स किस पे लगा, आप पर ना लगकर उस वस्तु पे लगा है।
यहाँ पे अप्रत्यक्ष कर ये है, चलिए समझ लेते हैं प्रत्यक्ष कर क्या होता है। तो प्रत्यक्ष कर वह कर है जिसमें कर का प्रारंभिक भुगतान करने वाला व्यक्ति ही कर का अंतिम भार वहन करता है। अर्थात प्रत्यक्ष कर में कर के भार को दूसरे पर टालने की संभावना नहीं होती है। उदाहरण के लिए आय कर, नियम कर, संपत्ति कर, ये डायरेक्ट ही आप पर लगते हैं। अप्रत्यक्ष कर की बात करें तो यह यह कर उस व्यक्ति पर लगाया जाता है जो वस्तुओं और सेवाओं का उपभोग करता है। ठीक है, यह कर क्या है, हस्तांतरण, हस्ता, यहाँ पे हस्तांतरणीय है, क्योंकि जो वस्तुओं सेवाओं का उपभोग करेगा, भोग करेगा, उन चीज़ों को वो देना होता है। यहाँ पे प्रतिगा प्रतिगामी कर, यह कर सामान सामान्य रूप से लागू किया जाता है जो उच्च आय अर्जित करने वालों की तुलना में निम्न आय अर्जित करने वालों की आय से बड़ा प्रतिशत लेता है। प्रगतिशील कर ये कैसा कर है कि यह कराधान की वह विधि है जिसमें कर योग्य राशि कम होने पर कर की दर कम होती है और कर योग्य राशि के बढ़ने पर उत्तरोत्तर बढ़ती जाती है, यानी आपकी कर राशि बढ़ती जाएगी तो धन वो भी उत्तरोत्तर बढ़ती जाती है। उपभोक्ता नियम अधिनियम के अधिकार के तहत स्वास्थ्य के लिए हानिकारक वस्तु की बिक्री कर प्रतिबंध लगाने की मांग कर सकता है। तो ये कौन कर सकता है? तो सुरक्षा का अधिकार, सुरक्षा का अधिकार कर सकता है। उपभोक्ता सुरक्षा का अधिकार अधिनियम के अधिकार के तहत स्वास्थ्य के लिए हानिकारक वस्तुओं की बिक्री या बिक्री पर प्रतिबंध प्रतिबंध लगाने की मांग कर सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय मानक ब्यूरो द्वारा दिए गए सोने और चांदी के गहनों पर मानकीकृत चिन्ह है। तो यहाँ पे मानकीकृत चिन्ह कौन सा हो जाएगा? तो वो हो जाएगा हॉलमार्क। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम पारित हुआ था तो 1986 में ये क्या है, पारित हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम पारित हुआ था तो 1986 में पारित हुआ था, 26 दिसंबर। ठीक है, याद रखेंगे 26 बारह और 1986। विश्व उपभोक्ता दिवस अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो वो है 15 मार्च को मनाया जाता है विश्व उपभोक्ता दिवस। ये बहुत बार रिपीट हुआ है तो आप पर गलत नहीं जाना चाहिए। इसमें क्या होता है, चयन का अधिकार है, सुरक्षा का अधिकार है, सूचित किए जाने का अधिकार है, क्षतिपूर्ति प्राप्त करने का अधिकार है, सुनवाई का अधिकार है, उपभोक्ता की बुनियादी आवश्यकताओं की पूर्ति का अधिकार है, उपभोक्ता शिक्षा का अधिकार है इसी में। इसीलिए सातों पॉइंट इसके याद रखिएगा, घुमा फिरा कर पूछ लिए जाते हैं। उपभोक्ता अधिकार का समूह है, तो यहाँ पे उपभोक्ता के अधिकार का कौन सा समूह राइट है ये पूछा जा रहा है यहाँ पे, तो देख लेते हैं कौन सा समूह है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे <coughs> कौन सा समूह है, तो पहला क्या है? सुरक्षा का अधिकार, दूसरा है चयन का अधिकार, फिर सुनवाई का अधिकार। सुरक्षा का अधिकार है कि आप जो खरीद रहे हैं वो सुरक्षित है, फिर चयन का आप मतलब सारी वस्तुएँ होती हैं बट आपको जो लेनी है आप वही लेते हैं। और सुनवाई का यानी आप क्या कर सकते हैं, जैसे आप सपोज मसाले का डिब्बा आपने लिया और मिर्च में क्या है गिरा कीड़े पड़ गए, तो आप क्या कर सकते हैं, उसके खिलाफ कंप्लेन भी कर सकते हैं। तो यह है सुनवाई का अधिकार। जब आप करेंगे तो उस कंपनी के पास शिकायत जाएगी। उपभोक्ता अधिकार विधेयक के अनुसार उपभोक्ता को कौन से चार अधिकार दिए गए हैं? तो उपभोक्ता को कौन से चार अधिकार दिए गए हैं यहाँ पे, तो देख लेते हैं कौन से वो चार अधिकार हैं जो उपभोक्ता के पास हैं। तो पहला क्या है? सुरक्षा का अधिकार, दूसरा क्या है? चुन चुनाव का अधिकार, और चौथा सूचना का अधिकार जो अभी हमने देखा था, और फिर बात करें तो सुनवाई का अधिकार। तो इस तरह से चार दिए गए हैं। उप उपभोक्ता उपभोक्ता को उपलब्ध चार मूलभूत अधिकार हैं। तो सुरक्षा का अधिकार उपभोक्ता का खुद का अधिकार है, याद रखेंगे। फिर सूचना का अधिकार है, और सूचना के अधिकार के बाद विकल्प का अधिकार और सुनवाई का अधिकार, ये सभी क्या है? उसके मूलभूत अधिकार हैं। नेक्स्ट देखते हैं सभी प्रकार की वस्तुओं और सेवाओं को सुरक्षित होने का अधिकार क्या कहलाता है? तो यह है सुरक्षा का अधिकार। तो भाई सुरक्षित टर्म आ गया तो आपको याद रखना है सुरक्षा का अधिकार कहलाता है। नेक्स्ट चलते हैं, इको मार्क चिन्ह किस पर लगाया जाता है? तो इको मार्क चिन्ह किस पर लगाया जाएगा? ऑप्शनों में वो वस्तुएँ दी गई हैं। तो इको मार्क चिन्ह क्या बताता है कि वो वस्तु क्या है आपकी, ये लिक्विड डाइट पर नहीं रहता, जैसे आपका ये शरबत पर नहीं रहेगा, बट ये खाद्य पदार्थों पर लगाया जाता है। तो यहाँ पर पेपर बैग और जूस, ठीक है, लगाया जाता है, तो इस पर रहेगा। इको मार्क चिन्ह पेपर बैग और जूस पर लगाया जाता है। वस्तुओं से उत्पादों पर एक नया चिन्ह इको मार्क भी जरूरी है। यह प्रतीक चिन्ह है जो किसी भी ऐसे उत्पाद पर प्रदान किया जाता है जो पर्यावरण को हानि ना पहुंचाए। तो आपने देखा होगा पेपर बैग जो पेपर से बनते हैं, अभी जो थैले चल रहे हैं कपड़े से नजर आते हैं, वो पर्यावरण के लिए फ्रेंडली हैं, यानी पर्यावरण के मित्र हैं। और जूस जूस तो पर्यावरण के लिए है ही है। चलिए, तो ये क्या बताता है कि जो जिस पर इको मार्क लगा है, इसे ऐसे समझिए कि जिस वस्तु पर इको मार्क चिन्ह लगा है वो समझिए कि पर्यावरण को हानि नहीं पहुंचाएगा किसी भी स्थिति में। इसकी अगर शुरुआत की बात की जाए तो 1992 में हुई थी। बस इसको याद रखिएगा, एक टर्म यहाँ पर याद रखिएगा कि ये पर्यावरण हानि रहे तो हो जाता है इको मार्क। और इसकी शुरुआत कब हुई है? तो उन्नीस सौ बानवे में हुई है। इको मार्क का जो प्रतीक है वो क्या है? तो मिट्टी के घड़े के रूप में इसे वो किया जाता है, मिट्टी के घड़े के रूप में चित्रित किया जाता है, जो हमारी भारतीय सभ्यता जितना ही प्राचीन है। जैसे पानी के मिट्टी के घड़े होते हैं, इस रूप में इसको चित्रित किया जाता है। राष्ट्रीय उपभोक्ता शिकायत निवारण आयोग कहाँ स्थित है? तो यह नई दिल्ली में स्थित है।
इनमें से किस पर एफ पी ओ का चिन्ह नहीं लगाया लगता? तो यहाँ पे है शरबत पर। शरबत पर क्या है? एफ पी ओ का चिन्ह नहीं लगता। एफ पी ओ का मतलब है फ्रूट प्रोडक्ट्स ऑर्डर्स, ठीक है, एफ पी ओ यानी खाद्य उत्पाद आदेश। तो यहाँ पे खाद्य पदार्थों पे लगेगा। शरबत कैसा हो गया? ये लिक्विड डाइट हो गई। आपको बस इतना याद रखना है कि ये लिक्विड डाइट पे नहीं लगता, फ्रूट प्रोडक्ट ऑर्डर्स, तो यहाँ पे शरबत पर ये नहीं लगेगा। बाद बाकी ये क्या बताता है? ये अच्छी गुणवत्ता, स्वच्छता व सफाई व पैकिंग लेवल लेवल बताता है, इसीलिए ये लगता है। क्या लगता है? एफ पी ओ लगता है, यानी यहाँ पे फ्रूट प्रोडक्ट्स ऑर्डर्स। किसी उत्पाद पर एम आर पी से क्या अभिप्राय है? एम आर पी का मतलब होता है यहाँ पे अधिकतम फुटकर मूल्य जिस पर बच्चों वस्तु बेची जा सकती है, उससे ज़्यादा कोई भी पे नहीं कर सकता, क्योंकि वो भी जो एम आर पी होती है वो भी बढ़ा हुआ ही प्राइस होती है, इसीलिए तो कहा जाता है अधिकतम फुटकर मूल्य जिस पर आप किसी वस्तु को बेच सकते हैं अधिक से अधिक। तभी तो एम आर पी पर भी हमेशा भाव ताल करना चाहिए जिससे कि एक दो रुपये कम हो जाए। कौन सी एजेंसी I S I चिन्ह प्रदान करती है? तो वो है ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स। ये क्या प्रदान करती है? तो यह I S I चिन्ह प्रदान करती है ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स जो है आई यहाँ पे है बी मतलब ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स यानी बी आई एस क्या प्रदान करती है? तो ये प्रमाणित करने का कार्यक्रम भारत सरकार ने कब स्टार्ट किया है? तो 1952 को। 1992 से क्या करा है? तो इको मार्क स्टार्ट हुआ है भारत में। इको मार्क का क्या चिन्ह है? तो याद रखेंगे घड़े की आकृति जैसा चिन्ह है। हॉल मार्क सोना कितनी मात्रा में शुद्ध होता है? तो हॉल मार्क जो सोना हॉल मार्क लगा होता है वो सोना कितनी मात्रा में? तो 95.26 की वैल्यू में शुद्ध होता है। निम्नलिखित में से कौन सा कारक खरीदारी और उपभोग व्यापार को प्रभावित करता है? तो यहाँ पे है उपयुक्त सभी, यानी घरेलू इकाई, परिवार की संरचना, पारिवारिक चक्र में चरण और पारिवारिक निर्णय प्रक्रिया, ये सभी क्या है? उपयुक्त सभी क्या करते हैं? खरीदारी और उपभोग व्यापार को प्रभावित करते हैं। उपभोक्ता हित की दृष्टि से सरकार के उत्तरदायित्व हैं, तो यहाँ पे है उपयुक्त सभी मूल्य निर्धारण तथा सस्ती कीमत की दुकानें, आवश्यक वस्तुओं के निर्यात पर यहाँ पे है प्रबंधन और जमाखोरी को निरुत्साहित करना, उपयुक्त सभी। मूल्य निर्धारण तथा सस्ती कीमत की दुकानें, आवश्यक वस्तुएँ के निर्यात पर प्रतिबंधन तथा जमाखोरी के निरुत्साहित करना, ये क्या है? उपभोग हित की दृष्टि से सरकार के उत्तरदायित्व हैं। वनस्पतिक पैकेट बंद खाद्य पदार्थ पर चिन्ह होता है, तो ये क्या होता है? तो ये रहता है ग्रीन डॉट।
ठीक है, ग्रीन डॉट यानी हरे रंग की आपकी इस तरह की डॉट होती है, जैसे ये हुआ और इस तरह की क्या होती है, डॉट लगी होती है। तो ये हरे रंग का निशान क्या बताता है, तो वह बताता है वनस्पतिक पैकेट खाद्य पदार्थ है, यानी जो प्रोडक्ट है वो वनस्पतिक जगह से प्राप्त है। वनस्पति पैकेट बंद खाद्य पदार्थ पर ग्रीन डॉट का चिन्ह होता है। इसकी शुरुआत S I S certification mark marks act यानी 1952 के अंतर्गत की गई थी। ये बस बहुत पूछा जाता है। आईएसआई की शुरुआत कब हुई है, तो याद रखेंगे ये 1952 में हुई थी और इकोमार्क की 1992 में हुई थी। ये दोनों सने आपको आसपास मिलेंगे। इसके बाद सन उन्नीस सौ इकसठ में इसमें कई आवश्यक सुधार किए गए। इसके अंतर्गत उन्हीं भोज्य पदार्थों को चिन्हित किया जाता है जिनकी गुणवत्ता प्रमाणित हो चुकी होती है। तभी तो हम अब खाद्य पदार्थ खरीदने से पहले देखते हैं कि कौन सी बिंदी लगी है उस पर। ठीक है, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम यानी 1986 का आरंभ और विस्तार हुआ है। तो इसका आरंभ और विस्तार जब बात है कब की, क्योंकि ये दो धारा है जो जम्मू कश्मीर में लागू है, इकतीस वो अभी हटी है, तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे जो रहेगा राइट आंसर वो यही रहेगा कि इसका विस्तार जम्मू और कश्मीर राज्य के अतिरिक्त संपूर्ण भारत में हुआ है। इसमें क्या होता है 86 में कि सेवा वस्तुओं, सेवाओं तथा अनुचित व्यापारिक गतिविधियों पर लागू होता है जब तक कि केंद्रीय सरकार ने विशेष रूप से छूट न दी हो। पाठ्यक्रम निर्माण का बुनियादी सिद्धांत है, तो क्या सिद्धांत है, उपयोगिता का सिद्धांत, क्योंकि अगर उपयोगिता ही नहीं होगी तो उसके निर्माण का कोई मतलब नहीं बैठता। वह व्यक्ति जो उत्पाद का क्रेता एवं उपयोग करता है कहलाता है, तो वो कहलाता है उपभोक्ता। ठीक है, वो क्या कहलाता है, तो वो उपभोक्ता कहलाता है। जिला स्तर पर जिन उपभोक्ता शिकायतों को निपटाया जा सके उसकी राशि कम से कम होनी चाहिए। तो कितनी होनी चाहिए कम से कम, ये पूछा जा रहा है, तो याद रखिएगा 20 लाख तक होनी चाहिए कम से कम। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। उपभोक्तावाद से संबंधित चार अधिनियम दिए गए हैं, उनके अधिनियमित होने का सही क्रम बताइए। तो अधिनियमित होने का उनके सही जो क्रम होता है वो क्या है, जो यहाँ पे पहला रहेगा खाद्य मिलावट निरोधक अधिनियम, दूसरा जो रहेगा वो क्या रहेगा, यहाँ पे है अनिवार्य वस्तुएँ अधिनियम, फिर यहाँ पे है वजन एवं भाप मानक अधिनियम, और फिर यहाँ पे है उपभोक्ता सुरक्षा अधिनियम। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या रहेगा, ये रहेगा। उपभोक्ता विवाद यहाँ पे समझन फोरम को संचालित करने वाला अधिनियम कौन सा है, तो यहाँ पे है उप, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम।
चलिए यहाँ पे नेक्स्ट देख लेते हैं क्या रहेगा। यहाँ पे है ब्रांड प्रोसेस चार्ट और यहाँ पे ट्रेडमार्क और मानक। तो यहाँ पे किसका किसके साथ मैचिंग है ये देख लेते हैं। अगर ब्रांड की बात की जाए तो ये क्या है, ये चिन्ह बताती है। ब्रांड क्या करती है, ये चिन्ह बताती है। अगर प्रोसेस प्रोसेस चार्ट क्या करता है, पेन और पेंसिल चार्ट है, जिसे हम अपने प्रोसेस चार्ट यानी पेन और पेंसिल चार्ट है, जिसे हम देखते हैं किसमें, वर्ग सिंप्लीफिकेशन में। ट्रेंड मार्क की अगर बात की जाए तो ये क्या है, शब्द है और ट्रेंड मार्क। तो ये मानक की अगर बात की जाती है तो मानक क्या है, तो यहाँ पे है वी आई एस है। तो यहाँ पे चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। ये इस तरह से देखिए, ब्रांड यानी चिन्ह है, प्रोसेस चार्ट यानी पेन पेंसिल है, ट्रेंड मार्क शब्द है और मानक क्या है, बी आई एस है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे क्या है, दो सूचियाँ दी गई हैं, इन्हें हम इस तरह यहाँ पे देख लेते हैं। ये सारी पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगी। अब हम क्या करेंगे कि जल्द ही इस बुक को कराएंगे, जिससे कि आपके यूजीसी और अदर एग्जाम में ये काफ़ी हेल्पफुल रहे। पूरी की गई मांग यहाँ पे होगा आउटपुट का अवयव है, उपयोग किए गए संसाधन बिक्री के माल की जगह बदलना है और लक्ष्य कार्यवाही की जरूरत वाली मांगे हैं और समायोजन कार्यवाही में बदलाव है। तो यहाँ पे इस तरह से हम मिलाएंगे। फिर है वितरण के चैनलों को अनुक्रम में व्यवस्थित कीजिए। जो वितरण है उसे हम अनुक्रम में देख लेते हैं। तो पहला जो रहेगा वो क्या रहेगा, विनिर्माता या उत्पादक मैन्युफैक्चर, फिर रहेगा थोक विक्रेता यानी होलसेलर, फिर रहेगा फुटकर या खुदरा विक्रेता, यहाँ पे है रिटेलर, और फिर जो कर रहेगा वो रहेगा कंज्यूमर। तो यहाँ पे भाई निर्माता नहीं होगा, उत्पादक वाला नहीं होगा, तब तक थोक वाला भी आपको नहीं दे सकेगा। होलसेल यानी बड़ी बड़ी दुकान है, खुदरा यानी जो आपके कॉलोनी में छोटी छोटी दुकानें होती हैं, फुटकर या खुदरा उन्हें कहते हैं, या फिर यहाँ पे है रिटेलर कहते हैं। याद रखेंगे कंज्यूमर यानी आप हो गए, जो हम और आप हो गए जो उन चीज़ों को ला ला के अपने घर में यूज करते हैं। उपभोक्ता वस्तुओं के वितरण के माध्यमों को पहली से आखिरी तक व्यवस्थित कीजिए। तो हमें क्या करना है, पहले से आखिरी तक इन्हें व्यवस्थित करना है। तो पहला जो रहेगा वो है उत्पाद। उत्पादन नहीं होगा जब तक उस पर कोई भी कुछ नहीं कर पाएगा। फिर है थोक विक्रेता, फिर है खुदरा विक्रेता, फिर है उपभोग, जो अभी हमने ऊपर पढ़ा था उसी को हमें क्रम में लगाना है। चलिए पैकेजिंग किस उद्देश्य को पूरा कर।